अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 8 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है adab ki pahchan, जो कि एक मजमून है यानी कि निबंध है। देखिए, अदब पढ़ने वाले लोगों की संख्या ना लगातार बढ़ते जा रही है, लेकिन अदब को समझने वाले लोगों की संख्या लगातार उसी तरह घटते जा रही है। सभी लोग अदब को तो जानते हैं, लेकिन पहचानते बहुत कम लोग हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में यही बात बताई गई है कि अदब किसे कहते हैं, क्या है अदब और हम लोग adab ki pahchan kaise करेंगे। तो ये अदब पर पूरी डिस्कस अदब पर बात की गई। इस पर अदब को देखिए, हिंदी में कहते हैं हम लोग साहित्य और इंग्लिश में बोलते हैं लिटरेचर। ठीक है, तो अदब पर लिटरेचर साहित्य पर ये मजमून यानी कि निबंध लिखा गया है कि आखिर अदब किसे कहते हैं और हम लोग पहचान कैसे करेंगे। क्या मैं कुछ भी लिख दूंगी वो अदब हो जाएगा, साहित्य हो जाएगा? तो वही सारी चीज़ें इस चैप्टर में डिस्कस की गई है। वैसे हम लोग इस चैप्टर को समझेंगे, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के बारे में जान लीजिए। adab ki pahchan नाम के इस चैप्टर यानी कि इस मजमून के लिखने वाले यानी कि मुसन्निफ़ का नाम है doctor Abdul Mugni. ठीक है, तो देखिए इनकी पैदाइश हुई है 1934 ईस्वी को बिहार के ज़िला औरंगाबाद में। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। 1934 ईस्वी को बिहार के ज़िला औरंगाबाद में। इनके वालिद का नाम है यानी कि उनके पिताजी का नाम है मौलाना अब्दुल रऊफ़, और इनके वालिद जो है ना ये भी प्रसिद्ध धार्मिक विद्वान थे यानी कि मारूफ आलिम दीन थे। ठीक है, इब्तदाई तालीम घर पर हुई। जो doctor Abdul Mugni है ना, उनकी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा घर पर ही मिली। उसके बाद आगे की तालीम के लिए उन्होंने मदरसा शमसुल हुदा में दाखिला लिया। मदरसा शमसुल हुदा में उन्होंने एडमिशन लिया और आलिम तक तालीम हासिल की। ठीक, आगे बढ़िए, मदरसा की तालीम के साथ साथ उन्होंने अंग्रेज़ी में भी एमए कर लिया। अब बात कर लेते हैं ज़रा उनकी मुलाजमत की यानी कि उनकी जॉब की, कहाँ कहाँ वो जॉब किए। तो देखिए, पटना यूनिवर्सिटी के पटना कॉलेज में अंग्रेज़ी के लेक्चरर हुए सबसे पहले doctor Abdul Mugni. ठीक है, फिर उसके बाद से मतलब अंग्रेज़ी के लेक्चरर के तौर पर वो उनकी जॉब लग गई पटना कॉलेज में। उसके बाद फिर उनका तबादला हो गया बीएन कॉलेज में। फिर वो बीएन कॉलेज में भी बीएन कॉलेज में जाकर इंग्लिश के लेक्चरर हो गए, अंग्रेज़ी के लेक्चरर, और वहीं पर जॉब करते गए करते गए और वहीं से उनका सबकदोश हो गया यानी कि उनका रिटायरमेंट हो गया। वो वहाँ से सबकदोश हो गए, रिटायर हो गए। ठीक, आगे बढ़िए, इन्होंने तकरीबन 20 किताबें लिखी हैं, 20 बुक्स लिखे हैं, 20। ठीक है, तनकीदी तसानीफ़ की बात कर लेते हैं। देखिए, मैं आप लोगों को तनकीद के बारे में बार बार बताई हूँ कि तनकीद किसे कहते हैं। अब आप लोगों का काम ये है कि आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि तनकीद का मानी क्या होता है, क्योंकि मैं आप लोगों को बार बार बता चुकी हूँ। चैप्टर 8 आ चुका है, चैप्टर 7 6 में भी बताई होंगी, मतलब बहुत बार बता चुकी हूँ आप लोगों को। ठीक है, तो अब आप लोगों को क्या करना है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि बता तनकीद का मतलब क्या होता है, आखिर तनकीद का मानी क्या है। ठीक है, बता दिए कमेंट बॉक्स में। अब ज़रा मुझसे सुन लीजिए कि तनकीद का मतलब क्या होता है। देखिए, तनकीद का मानी होता है खरे खोटे की पहचान करना। ठीक है, अगर कोई लेखक है, कुछ भी लिखा है, नज़्म यानी कि कविता लिखा है, नहीं तो वो कहानी लिखा है, या फिर वो निबंध लिखा है, कुछ भी लिखा है, उसमें क्या सही है क्या गलत है उसी की पहचान कर कर लिख कर बता देना ही तनकीद कहलाता है। ठीक है, तो doctor Abdul Mugni जो है वो मजमून तो लिखे ही है, मजमून निगार है ही है, उसके साथ साथ वो तनकीद निगार भी है, ये तनकीद भी लिखा करते हैं। इनकी तनकीदी तसानीफ़ यानी कि तनकीदी क्रिएशन, ये तनकीद में क्या क्या लिखे हैं उसका नाम भी आप लोगों के बुक में दिया है, जैसे कि जादू एतदाल, नुक्ता नज़र, मेयार व अक़दार, तश्कील जदीद, इकबाल और आलमी अदब वगैरह वगैरह इनकी तनकीदी तसानीफ़ है, यानी कि ये क्रिएशन जो क्रिएट किए हैं, लिखे हैं, ये तनकीद लिखे हैं doctor Abdul Mugni. ठीक है, और इनका इंतकाल हो गया था 5 सितंबर 2006 ईस्वी को पटना में। पटना याद रखिएगा, और 5 सितंबर 2006, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए doctor Abdul Mugni की वफ़ात कहाँ हुई, और ऑप्शन में दे देगा पटना, तो आप लोग टिक करके आ जाइएगा। ठीक है, तो ये हो गया doctor Abdul Mugni के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए ज़रा हम लोग इस Adab ki pahchan नाम के मजमून को समझ लेते हैं और अदब को समझ लेते हैं और जान लेते हैं कि आखिर हम लोग adab ki pahchan kaise करेंगे। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर को समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि अदब किसे कहते हैं। मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि अदब को हिंदी में साहित्य और इंग्लिश में लिटरेचर कहते हैं। हिंदी में साहित्य ना किसी भी भाषा के वाचिक और लिखित को कहते हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग उर्दू पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले हम जानें कि उर्दू में अदब किसे कहते हैं। ठीक है, तो देखिए उर्दू भाषा को जानने, समझने और सीखने के लिए जो भी उर्दू को हम लोग पढ़ते हैं या फिर जो भी उर्दू की किताब को हम लोग पढ़ते हैं उसी को हम लोग साहित्य कहते हैं। उर्दू भाषा को सीखने के लिए, समझने और जानने के लिए जो भी उर्दू के बुक को हम लोग पढ़ते हैं उसी को साहित्य कहते हैं। अब देखिए इस दुनिया में बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारी किताबें हैं अलग अलग सब्जेक्ट का, साइंस है, मैथ है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, बहुत सारी व्हाटएवर, बहुत सारी किताबें हैं। ठीक है, तो क्या आप इन किताबों को उन्हीं के भाषा में पढ़ते हैं? साइंस को आप साइंस की भाषा में पढ़ते हैं, मैथ को मैथ की भाषा में, इकोनॉमिक्स को इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी को उसी की भाषा में पढ़ते हैं? नहीं, आप चाहे कोई भी किताब क्यों ना हो, किसी भी सब्जेक्ट का, चाहे वो साइंस हो, मैथ हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आप उन किताब को एक भाषा, एक ज़ुबान के आधार पर पढ़ेंगे। या तो आप उन किताब को हिंदी ज़ुबान यानी कि हिंदी भाषा में पढ़ेंगे, या उर्दू भाषा में, या संस्कृत भाषा में, या फिर इंग्लिश भाषा, नहीं तो फ़ारसी वगैरह वगैरह, हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारी भाषा है। तो आप किसी भी सब्जेक्ट की किताब को आप एक भाषा, एक लैंग्वेज यानी कि ज़ुबान के आधार पर पढ़ेंगे, और वो भाषा आप लोगों को तभी समझ में आएगी जब आप उस भाषा के अदब को पढ़े हो।
ठीक है, मान लीजिए आप लोग मैथ को उर्दू में पढ़ना शुरू कर दिए तो उर्दू में मैथ आप लोगों को तभी समझ में आएगा, उर्दू लैंग्वेज आप लोगों का तभी समझ में आएगा जब आप उर्दू के अदब को पढ़े हो। समझ में आ रही है बात? तो उर्दू को सीखने, जानने, समझने के लिए जो भी हम लोग उर्दू की किताबों को पढ़ते हैं सीखने के लिए, उसी को हम लोग कहते हैं अदब। ठीक है, I think आप लोगों को समझ में आया होगा। अब देखिए, अदब की ना बहुत सारी शर्तें हैं, फीचर्स हैं। अब आ, मतलब ये बात आती है कि हम लोग adab ki pahchan kaise करेंगे। क्या कुछ भी लिखा है कहीं पर भी वो अदब कहलाएगा? मैं ही आप लोगों को कुछ भी लिख कर दे दूं वो अदब कहलाएगा? या फिर अखबार, न्यूज़पेपर में जो लिखा होता है वो अदब कहलाएगा? या फिर ये भी सवाल आप लोगों के मन में उठ रहा होगा कि science, math, history, geography, economics, ये जितने भी अलग अलग सब्जेक्ट की किताबें हैं वो क्या एक साहित्य है, यानी कि अदब है? तो इसी को समझने के लिए ना अदब की कुछ शर्तें बताई गई है कि आप पहचान सकें कि कोई भी लिखा हुआ चीज़ वो अदब है कि नहीं है। तो देखिए, अदब की जो सबसे पहली शर्त है वो है फ़िक्र और फ़न। कोई भी इंसान जो है वो अगर किसी भी टॉपिक के बारे में लिख रहा है तो उस टॉपिक के बारे में फ़िक्र करे, सोचे, गहराई में जाए, गहराई से सोचे और उसके बाद से फ़न हो, यानी कि आर्ट, लिखने की कला मालूम हो, ठीक है, लिखने के जो कायदे कानून होते हैं वो उसको मालूम हो। और दूसरी शर्त ये है अदब की कि उसमें उर्दू ग्रामर, उर्दू कवायद होना चाहिए, कवायद की पाबंदी होनी चाहिए। जो भी इंसान किसी भी टॉपिक के बारे में कुछ लिख रहा है तो वो कवायद जानता हो, उर्दू ग्रामर जानता हो और उसकी पाबंदी होनी चाहिए। तीसरी शर्त ये है कि वो लफ्ज़ सही सही यूज़ करे, वर्ड, उर्दू के लफ्ज़ जो है वो मतलब हंड्रेड परसेंट मैच कर जाना चाहिए, परफेक्टली मैच कर जाना चाहिए, अच्छे अच्छे लफ्ज़ों का यूज़ करें। चौथी शर्त ये है कि जो भी इंसान किसी भी टॉपिक के बारे में लिख रहा है तो उस टॉपिक के बारे में उसे कंटेंट, ज्ञान मालूम रहना चाहिए, सही ज्ञान, उस टॉपिक के बारे में सही जानकारी रहनी चाहिए उस इंसान के पास, जिस भी टॉपिक के बारे में वो लिख रहा है। और पांचवी शर्त ये है कि जब वो लिख कर तैयार कर दे तो जब वो लिखे हुए को कोई इंसान पढ़े ना, तो उस इंसान को पढ़ने के बाद एक तरह से सुरूर और सादगी महसूस होनी चाहिए। उसको लग जाना चाहिए कि हाँ, वाकई में क्या लिखा गया है, क्या एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, तब उसको हम लोग बोलेंगे अदब। जो भी मैं आप लोगों को शर्तें बताई, अगर ये जिस भी लिखे हुए चीज़ में रहेगा ना, उसको आप लोग अदब कहेंगे। अब देखिए, अदब भी दो टाइप का होता है, एक ख़ास अदब होता है और एक आम अदब होता है। ख़ास अदब, जो भी शर्तें मैं आप लोगों को बताई अभी अदब की, वो मतलब शर्तें जिस भी लिखी हुई चीज़ में रहे वो सभी शर्त, ठीक है, उसको हम लोग ख़ास अदब बोलेंगे। लेकिन आम अदब जो होता है ना, उसमें फ़िक्र व फ़न की उतनी गहराई नहीं होती है, उसमें मतलब ज़्यादा कंटेंट नहीं दिया गया रहता है, लफ्ज़ों का इस्तेमाल उसमें दुरुस्त, मतलब दुरुस्त तो होता है लेकिन अच्छे अच्छे लफ्ज़ नहीं किए गए रहते हैं, मतलब उतनी गहराई में जाकर बातें नहीं बताई गई रहते, तो उसको हम लोग आम अदब कहते हैं, जो आम हो। और ख़ास अदब ख़ास अदब उसको कहते हैं जिसमें मतलब मतलब वो प्योर, जिसमें अदब, जो अदब की शर्तें हैं उसमें हर एक एक चीज़ अदब के बारे में लिखी गई हो, अदब की जो भी शर्तें हैं उसमें पाई जाती हो, उसको हम लोग ख़ास अदब कहेंगे। ठीक है, I think आप लोगों को समझ में आया होगा। तो अब आप लोग पहचान कर सकते हैं कि कौन सी लिखी हुई चीज़ अदब है कि नहीं है। अखबार भी आप लोग देखते हैं तो अखबार को आप अदब नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें शॉर्ट बातें लिखी गई रहती हैं। और उसके बाद से आप आप सोच रहे होंगे कि क्या साइंस या फिर मैथ, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये अदब, ये बुक्स जो है ये अदब कहलाएंगी। तो इसको भी आप अदब कह सकते हैं जब इसमें अदब की शर्तें शामिल हो तो। मतलब जब साइंस की किताब को अदब की शर्तों के को ध्यान में रख कर लिखा गया हो ना, उसमें साइंस की किताब में फ़िक्र व फ़न हो, उसमें आ, मतलब लफ्ज़ों की पाबा उर्दू क़वायद की पाबंदी हो, लफ्ज़ों को अच्छे अच्छे तरीक़े से यूज़ करके लिखा गया हो, उसके बाद से सही जानकारी दिया गया हो और पढ़ने के बाद ताज़गी महसूस हो, तो आप उस किताब को बोल सकते हैं हाँ अदब है। ठीक है, तो I think आप लोगों को अदब समझ में आया होगा और adabkipahchan kaise किया जाता है ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। ठीक है, तो कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और क्या आप इस वीडियो को अपने पास ही रख लेंगे, बस इस मेरे वीडियो को बंद कर रख देंगे? दूसरों के पास भी शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।